गाइस vikkipedia चैनल में आपका स्वागत है। मैंने आज तैयार किया है हाई स्कूल बोर्ड परीक्षा का एक अपने माध्यम से Guess पेपर। इस Guess पेपर में मैंने कैसे कैसे प्रश्नों को रखा है, आइए देखते हैं vikkipedia चैनल के माध्यम से। जय जिनेन्द्र मित्रों, देखिए आज मैंने एक Guess पेपर तैयार किया है अपने हिसाब से। आशा करता हूँ ये Guess पेपर शायद आपके काम में आ जाए। देखिए मैंने इसमें किस तरह के क्वेश्चन रखे हैं, मैंने वही प्रारूप बनाया है जिस तरीके से board exam में पेपर आता है, वही हिसाब से मैंने मार्किंग की है। सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को मैंने यह सब किया है। आइए देखते हैं इस Guess पेपर को, इसमें मैंने कैसे कैसे क्वेश्चनों को रखा है। देखिए यहाँ पर आइए देखते हैं, आइए देखते हैं। देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन में जो मैंने रखा है आपके पास, मैं आपको बता दूं पेपर का प्रारूप क्या होता है। बहुविकल्पी प्रश्न आते हैं सबसे पहले, वो एक, ये मैंने लिखा रखा है यहाँ पर एक गुणा छह, यानी छह बहुविकल्पी आएंगे एक एक नंबर के, जिसमें मैंने पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा, परिमेय व्यंजक एक्स प्राप्त करने के लिए एक बट्टे एक्स में क्या घटाना चाहिए या क्या घटाना होगा। अब दूसरा क्वेश्चन मैंने रखा है x square minus y square और एक्स प्लस वाई का लासा है, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन है टेन तेरह पाई बट्टे तीन का मान बताओ, ठीक। चौथा प्रश्न मैंने रखा है एक वृत्त है जिसके केंद्र ओ कॉमा are के लघु चाप पी क्यू की अंश माप दो सौ डिग्री है और दीर्घ चाप का मान रेडियन में ज्ञात कीजिए। ये मैंने चित्र को बनाया है, ये आपको दिखाई दे रहा होगा और मैंने यहाँ पर रखे हैं। और लास्ट, एक सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, बिंदु ए स्क्वायर कॉमा बी तथा बी स्क्वायर कॉमा ए को मिलाने वाली रेखा की प्रवणता होगी। ये ऑप्शन मैंने चार रखे हैं। और लास्ट क्वेश्चन इसका चार नंबर का, एक बेलन की त्रिज्या सात सेंटीमीटर उसकी ऊंचाई तीन सेंटीमीटर हो तो बेलन का संपूर्ण पृष्ठ होगा। देखिए ये छह प्रश्न मैंने बनाए हैं, ठीक है। ये एक एक नंबर के आपके आएंगे, ठीक। अब इसका दूसरा पार्ट है, इसमें लिखा है सभी खंड कीजिए। ये चार नंबर के बनेंगे, एक एक नंबर के ये भी आएंगे। इसमें ऑब्जेक्टिव केस नहीं होगा पहले की तरह, ये इसमें आपको सॉल्व खुद करना पड़ेगा। यहां देखिए ये लिखा है one minus cos theta one plus cos theta one plus cot square theta बराबर एक। नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने लिखा है खाका चित्र में पीओबी एक वृत्त का एक व्यास है, बिंदु P A B A comma B और क्यू ए कॉमा बी और क्यू वृत्त के बिंदु हैं। यदि एंगल ए बी पी बराबर सिक्सटी डिग्री तो एंगल बी क्यू ए का मान ज्ञात करो। ये मैंने डायग्राम बना रखा है। देखिए मैंने ये आपका Guess पेपर बनाया है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है, कोई क्वेश्चन आपको सॉल्व नहीं हो पा रहा हो इसका, तो आप मेरे को बताएं, मैं आपकी हेल्प करने के लिए पूरी तरीके से तैयार हूँ।
उस शंकु की तिरछी ऊंचाई ज्ञात कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रह गया मेरा, उस रेखा का समीकरण ज्ञात करो जो ये माइनस एक कॉमा दो से होकर जाता है तथा उसकी प्रवणता दो बट्टे पाँच है। उस शंकु की तिरछी ऊंचाई ज्ञात कीजिए जिसके आधार की त्रिज्या सात सेंटीमीटर और ऊंचाई चौबीस सेंटीमीटर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन मैं देख रहा हूँ। देखिए तीसरा खंड है, ये दो नंबर के आते हैं। इसमें आपको तीसरे खंड में सभी में देखो एग्जामिनर के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको किस तरीके से पेपर वो बना के दे रहा है, लेकिन मेरा मानना ये है, मैंने जिस तरीके से बनाया है, क्योंकि ऑप्शन आपको बहुत कम मिलेंगे, क्योंकि अथवा में बहुत कम क्वेश्चन दिए जाते हैं। लास्ट ऑप्शन में दे दे तो दे दे, नहीं तो आ, आ, मेरे हिसाब से कोई ऑप्शन नहीं मिलता, आपको पूरा पेपर सॉल्व करना पड़ता। अब यहाँ देखिए क्वेश्चन खंड नंबर तीन है, सभी खंड कीजिए, दो नंबर का एक क्वेश्चन है, ठीक है, दो नंबर का एक क्वेश्चन है, चार इस तरह के सवाल आपके सामने चार आएँगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर, देखिए यहाँ पर खंड तीन में दो गुणा चार, चार प्रश्न है और दो दो नंबर के हैं चार। यदि ए और बी दो व्यंजक के मासा तथा लासा एच तथा एल है, यदि ए प्लस बी बराबर एच प्लस एल तो सिद्ध करो A cube plus B cube बराबर H cube plus L cube, ठीक है, आपको दिखाई दे रहा है। रेखा ने वॉशिंग मशीन खरीदी, उस पर अंकित मूल्य पच्चीस सौ अड़सठ रुपए तथा सात परसेंट बिक्री कर अतिरिक्त है। दुकानदार ने कुछ अंकित मूल्य में से कुछ रुपए कम कर दिए, तब रेखा को वॉशिंग मशीन बिक्री सहित पच्चीस सौ अड़सठ रुपए में मिली। बताइए कितना अंकित मूल्य कम करना चाहिए। तीसरा क्वेश्चन मैंने बनाया है, समांतर माध्य पच्चीस अंक है, ऐप का मान ज्ञात कीजिए। प्राप्तांक जीरो दस दस बीस बीस तीस तीस चालीस चालीस पचास, विद्यार्थी संख्या, यहाँ ऐप का मान निकालना समांतर माध्य में। दो नंबर का ये प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यदि ए धन बी धन सी बराबर एक सौ अस्सी डिग्री तो सिद्ध करो, सिद्ध करो tan A A by two tan B by two plus tan B by two tan C by two, ठीक है, tan C by two tan A by two बराबर एक। सभी खंड हल कीजिए। यहाँ पर एक देखिए, यहाँ पर चौथा खंड आ गया मेरे पास। चौथे खंड में भी दो नंबर का क्वेश्चन आता है। एक व्यक्ति नदी के किनारे खड़े होकर देखता है कि नदी के दूसरे किनारे पर एक पेड़ के शीर्ष का उन्नयन कोण साठ अंश है। जब वह किनारे के जब वह किनारे के जब वह किनारे से 20 मीटर के पीछे की ओर चलता है तो उसका उन्नयन कोण 30 डिग्री हो जाता है। पेड़ की ऊंचाई तथा नदी की चौड़ाई ज्ञात कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए चित्र में त्रिभुज एबीसी के अंतर्गत एक वृत्त खींचा गया है। पी क्यू आर वृत्त की स्पर्श बिंदु है। पी ए बराबर चार सेमी, पी बी बराबर छह सेमी तथा ए सी बराबर बारह सेमी हो तो बी सी की लंबाई ज्ञात कीजिए। ये मैंने आपका चित्र बना के दिया है, आप इसे प्रश्न को जरूर करें जिससे आपकी बहुत हद तक सॉल्व परेशानियां सॉल्व हो जाएं। अब आगे हैं, एक लोहे की एक गेंद की त्रिज्या डेढ़ सेंटीमीटर है, इसे पिघलाकर तीन छोटी गेंद बनाई गई। यदि दो छोटी गेंद की त्रिज्या पॉइंट दशमलव सेवन फाइव सेंटीमीटर तथा वन पॉइंट जीरो सेंटीमीटर है तो तीसरी छोटी गेंद का व्यास ज्ञात कीजिए। ठीक है, सभी खंड कीजिए। अब ये पांचवा खंड है हमारे पास, यहाँ इसमें चार प्रश्न है। देखिए सभी खंडों में चार प्रश्न ही आते हैं, मोस्टली सभी खंड में आपको चार चार प्रश्न मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाई के लिए हल कीजिए। ये आपको root y plus six minus root y minus one बराबर रूट बाई माइनस नाइन, चार नंबर का सवाल है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कराधान से मैंने एक प्रश्न आप कर लेना, मैंने नहीं लिखा है। अच्छे से आप एक प्रश्न को लगा लो, मेरी वीडियो को आप देख लो, जिससे आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाए। गणित के प्राप्तांकों से माध्यिका ज्ञात कीजिए। प्राप्तांक ये लिखे हुए हैं, माध्यिका वाला सवाल आपको लगाना है, वही L one plus L two minus L one बट्टे इस तरह से सवाल को आपको सॉल्व करना है। लास्ट क्वेश्चन है sine A into sine sixty minus A sine sixty plus A बराबर एक बट्टे चार साइन थ्री है। अब देखिए question number six, question number six में, सिक्स में भी यही है, सिक्स में यही है। देखिए रूपाली एक नाव से शांत जल में पंद्रह किलोमीटर हावर की दर से चल सकती है। धारा की दिशा में तीस किलोमीटर जाने में धारा के विपरीत दिशा विपरीत तीस किलोमीटर वापस आने में कुल तीस मिनट का तीस किलोमीटर जाने में तथा धारा के कुल चार घंटे तीस मिनट का समय लेती है। धारा की चाल ज्ञात कीजिए। ठीक है, अब इस सेकंड क्वेश्चन है छठवें का खा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक ऊर्ध्वाधर खंबा अपने पाद के तल से स्थित किसी बिंदु पर अल्फा कोण अंतरित करता है तथा एक ए मीटर लंबा आदमी जो खंबे के शिखर पर खड़ा है सड़क के किनारे उस बिंदु पर बीटा कोण अंतरित करता है। सिद्ध कीजिए खंबे की लंबाई A sine alpha cos alpha beta बट्टे साइन बीटा मीटर है। देखिए इसमें चार क्वेश्चन है। अब चौथा क्वेश्चन है, ये आपको तैयार किया है मैंने, देख लीजिए। देखिए वृत्त के एक चाप द्वारा केंद्र पर बना कोण उसी चाप द्वारा शेष परिधि के किसी बिंदु पर अंतरित कोण का दोगुना होता है। ये थ्योरम आ गई आपकी, ये भी चार नंबर की है। सिद्ध कीजिए त्रिभुज की मध्यिका संगामी होती है। ये क्वेश्चन सॉल्व करने को आ गया। अब लास्ट जो पार्ट है वो छह नंबर के है। इसमें कभी-कभी एग्जामिनर आपको चॉइस भी दे देगा, कभी-कभी नहीं देता। मैंने यहाँ पर नहीं दी है। यह देखिए दो वृत्तों के केंद्रों के बीच दूरी साढ़े छह सेंटीमीटर, इनकी त्रिज्या पांच सेंटीमीटर, ढाई सेंटीमीटर है। इनके वृत्तों की उभयनिष्ठ अनुस्पर्शी रेखाएं खींचिए, गणना कीजिए तथा लंबाइयों की माप भी बताइए। लास्ट क्वेश्चन है, एक सर्कस का टेंट तीन मीटर ऊंचाई तक बेलनाकार है, व्यास 105 मीटर, शंक्वाकार भाग की तिरछी ऊंचाई तिरपन मीटर है। टेंट बनाने के लिए आवश्यक कैनवास का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ये मेरा Guess पेपर है। अब ये मेरा Guess पेपर है। अगर इस Guess पेपर को देखकर अगर आपकी कोई भी समस्या हो तो आप vikkipedia चैनल के माध्यम से अपनी कमेंट बॉक्स में अपनी प्रॉब्लम को ज़रूर शेयर करें, जिससे आने वाली वीडियो शायद आपके लिए बने और मुझे अच्छा लगेगा कि आप मेरी वीडियो से लाभ ले रहे हो। तो आप देखते रहिए vikkipedia चैनल। जय जिनेन्द्र, जय हिंद, जय भारत।